अगर आपके साथ कुछ भयानक हुआ है, तो आपको उसे कभी भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि एगर आप उसे भूल गए तो आप फिर उसमें पढ़ सकते हैं। ऐसा मूल रूप से इसलिए है, क्योंकि हमने अपने बच्चों को, दुनिया में लोगों को ये नहीं सिखाया है, कि अपनी इंद्रियों को कैसे इस्तिमाल करें, ऐसे में सब कुछ दर देता है। सद्गुरू, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि जब किसी के साथ कुछ बुरा होता है, हमें पता है कि हमेशा ये उनको याद रहता है, वो इसके बारे में बार-बार सोचती रहती हैं। एक समय आता है जहां वो इसे भुला दिना चाती हैं, लेकिन वो अपने अतीत को छोड़ना भी नहीं चाती, क्योंकि उसे छोड़ने में उन्हें गुनगार जैसा लगता है। तो ऐसा क्यूं होता है? और हम इस भावना को कैसे छोड़ें? जैसे अगर यौन सोचन या सेक्शल अब्यूस को लें, अगर किसी लड़की के साथ यौन सोचन होता है, आखिरकार जब वो ऐसी स्थिति में पहुँचती हैं, जहां वो उससे उभरने के लिए तयार तो हैं, लेकिन उसे भूल जाना उसे दोशी जैसा लगता है, क्यूंकि इसने उसे बहुत-बहुत लंबे समय तक परिशान रखा है, क्या ऐसे में उसे भूल जाना सही है? एक इंसान ऐसी स्थिति से कैसे निप्टे? देखे, मुझे लगता है कि ये संघर्ष एक गलत फहमी की वज़े से है, कि ये कुछ दुख़द या भयाना घटना जो किसी व्यक्ति के जीवन में हो सकती है, ये किसी के साथ भी अलग अलग तरीकों से हो सकता है। क्योंकि अगर आप उसे भूल गए तो आप उसमें फिर से पढ़ सकते हैं। लेकिन हमें यादाश्ट और जीवन जीने के बीच के अंतर का पता होना चाहिए। आप जी रहे हैं। यादाश्ट एक मरी हुई आद हैं। आपको इसे अकलमंदी की तरह इस्तमाल करना कि आपके जीवन में ऐसी चीज फिर ना हो। पर ये जादा तर लोगों के लिए एक सच्चाई है कि जो उनके साथ 10 साल पहले हुआ था वो उन्हें अब भी कश्ट देता है। जो परसों हो सकता है वो उससे पहले से ही पीडित रहते हैं। जो 10 साल पहले या 10 दिन पहले हुआ था वो अभी मौजूद नहीं है। क्या वो है? क्या वो है? नहीं। जो परसों हो सकता है वो अभी मौजूद नहीं है। क्या वो है? नहीं। तो वास्तव में आप ऐसी चीज से पीडित हैं जो मौजूद नहीं है। आप मैंसे कितने मनुविक ज्ञान के विद्यार्थी हैं? क्या ऐसे लोगों के लिए कोई चिकिचा सम्बंधी नाम है, जो ऐसी चीजों से पीड़ित हैं, जो मौजूद नहीं है? नहीं नहीं, उन्हें बताईएगा मत वो उससे भी पीड़ित होंगे. अगर आप ऐसी चीजों से पीड़ित हैं, जो मौजूद नहीं है, तो एक स्तर पर ये पागलपन है, है न? जब मैं ऐसा कहता हूँ, तो ये आपको बहुत क्रूर लगेगा, क्योंकि अरे मेरे अपने दुख हैं, देखिए, आप अपने दुखों को तमगे की तरह ढोरे हैं, समत कीजे, जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है, जब कोई चीज हमें चोट पहुँचाती है, तो या तो हम बुद्धिमान बन सकते हैं, या घायल, हमारे पास यही विकल्प है, तो या तो हम इसे बुद्धिमान बन सकते हैं, या घायल बन सकते हैं, क्योंकि हम पहले ही इसको जहल चुके हैं, जीवन बस थोड़ा सा समय ही है, यह बीता जा रहा है, जबसे आप यहाँ बैठे हैं, जबसे आप यहाँ आएं हैं, आप कबर के एक घंटा नस्दीक पहुँच चुके हैं, हाँ यह ना, हाँ यह बीता जा रहा है, यह हम सभी के लिए बीता जा रहा है, तो इसमें, हर अनुभव को एक घाव की तरह ढोने का समय ही का है, नहीं, इसे आपका विवेक बनना चाहिए, अगर आपके साथ कुछ बुरा होता है, तो आपको दूसरों से ज्यादा, दूसरों से पहले बुद्धिमान बन जाहिए, ना, पर अफसोस है, ज्यादा तर लोग घायल होने का चुनाव करते हैं, सिर्फ इसलिए क्यूंकि, फिर से, हमारी शिक्षा प्रणाली में हमने, मानव मन की प्रकृति को लेकर कुछ नहीं किया है, हम मेड़कों और कॉक्रोच और पेड़ों और केमिस्ट्री और फिजिक्स और ग्रहों और सब तरह की पढ़ाई में बिजिया है, इसकी और कोई ध्यानी नहीं दिया गया है, अब भी जीवित हो, यहां एक भंडार है, आपके मन में एक संग्रह है, जो आप जब चाहें पूरे विडियो को फिर से चला सकता है, पर यह एक समस्या बन गया है, आप पुरानी फिल्मों से दुख उठा रहे हैं, और एक जबरदस्त कल्पना करने के एक शमता है, तो आप सिखाया है कि अपनी इंद्रियों का, अपनी याददाश्त का, अपनी कल्पना का इस्तेमाल कैसे करें, जीवन को इस समय कैसे अनभव करें, अभी अपने अनभव को तीवर कैसे करें, आपका पूरा जीवन इन तीन आयमों के बीच घट रहा है, याददाश्त, वर्तमान अनुभव और कल्पना यही आपका जीवन है है ना ये तीन आयाम है हम इने त्रिकाल कहते हैं समय के तीन आयाम आपका जीवन का सारा अनुभव यहां घट रहा है पर अगर आप अतीत वर्तमान और भविश्य के बीच का अंतर करने का बोध खो दें तो सब कुछ दुख देत लोगों को लगता है अगर वो पीड़ित हैं तो वो बहुत बुधिमान हैं वो बहुत गंभीर हैं नहीं ये बस बचकाना है क्योंकि आप ऐसी चीज़ से पीड़ित हैं जो मौजूद नहीं है आप उससे पीड़ित हैं जो कल हुआ था और आप पहले से ये ऐसी चीज़ से पीड़ेतें जो कल हो सकती है तो इस पागलपन को बस इसलिए बढ़ावा दिया गया क्योंकि बस हमने कभी लोगों को सिखाया ही नहीं कि वो अपने इक्षमताओं का इस्तेमाल कैसे करें क्या आप मुझसे सहमत हैं कि ये human machine जिसे आप और मैं चला रहे हैं ये धर्ती की सबसे बहतरीन machine है क्या आपने इसका user manual पढ़ा है क्या आपने उसे पढ़ा है नहीं आप उसे कब पढ़ेंगे आँखरी दिन जब आप एक नया phone खरीते हैं क्या आपको पहले दिनों में user manual पढ़ना चाहिए या तीन साल बाद जब आप उसे छोड़ रहे हैं जल्दी से जल्दी है ना पहले ही दिन आपको पढ़ लेना चाहिए सिर्फ तभी आप इस phone को अच्छी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए भी यही बात है अगर आप इसकी प्रकृती को ही नहीं समझे तो आप इसे इस्तेमाल में कैसे लाएंगे यह आपको खाये जा रहा है आपकी अपनी बुद्धी आपको खा रही है आप इसे तनाओ, चिंता, दर्द, दुख कुछ भी कह सकते हैं असल में आपकी बुद्धी आप ही के खिलाफ हो गई है यही सच्चा ही है अगर आपकी बुद्धी आपके लिए काम करती अगर यह आपकी बात मानती तो आप खुद को आनंद में रखते क्या इसा नहीं होता हलो आपकी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है क्यों आपकी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है आपको इसकी और देखने की जरूरत है ना कि उन चीजों को तमगे की तरह ढोने की जिनें आपके साथ नहीं होना चाहिए था इससे बहुत सी महिलाएं मेरे खिलाफ हो सकती है अगर मैं आपके खिलाफ होता तो मैं आ नहीं होता है ना? अगर मैं आपके खिलाफ होता तो मैं आपके खिलाफ होता